आपको ब्लूमिंग केसडिया रिंग बनाना सिखा रहे हैं जिसके लिए दो कप उबली और रेशा की हुई चिकनली है दो कप मोजरेला और चैडर चीज एक कप मेरिनारा सोस अगर आपके पास मेरिनारा सोस नहीं है तो आप टोमाटो कैचप भी यूज कर सकते हैं एक कप बारी कटा हुआ प्याज एक कप बारी कटी हुई शिम्ला मेर्च और विस अदर टोर्टियाज एक बॉल में सब चीजे मिक्स कर देंगे चिकन शिम्ला मेर्च प्याज अधी चीज डाल देंगे और मेरिनारा सोस डाल कर मिक्स कर लेंगे सब चीजे को मिक्स कर लिया है अब इसको एक साइड पर रखेंगे अब टोर्टियाज को काट लेंगे सारे टोर्टियाज को दर्म्यान से आदा कर लेंगे और एक टोर्टिया लेकर इसकी एक कौन बना लेंगे और इसमें ये तियार किया हुआ चिकन डाल देंगे और इसको इस तरह एक ट्रे में रखते जाएंगे केसडिया रिंग बनाने के लिए हमने ट्रे के दरम्यान में एक प्याले को रख दिया है और इसके चारू तरफ टोर्टिया की तियार की हुई कोने लगाते जाएं केसडिया रिंग की पहली लियर लगा दी है अब इस पर थोड़ी सी चीज डाल देंगे अब इस पर कौन्स की दूसरी लियर लगा देंगे कौन्स की दूसरी लियर भी लगा दी है अब इस पर दुबारा थोड़ी सी चीज डाल देंगे अब इस पर तिसरी लियर लगा देंगे अब इस पर बाकी बची हुई चीज डाल देंगे और इसको फ्री हीटिड ओवन में 200 डिग्री सेंटी करेट पर 10-15 मिन्ट तक बेक कर लेंगे या उतनी देर के चीज मेल्ट हो जाए यजज ब्लूमिंग केसडिया रिंग को आमन से निकाल कर कैचप या किसी भी सालसा के साथ सर्व करें आप भी इसको ज़ूर ट्राइ कीजेगा रोब भ्ताईएगा आपका ब्लूमिंग केसडिया रिंग कैसा बना घर आप और एस पी अच्छी लग केंजे तो लाइक और